हाय फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं paneer se बहुत ही swadisht mithai बनाने जा रही हूँ, जो खाने में बहुत ज़्यादा testy है। तो आइए मैं आपको रेसिपी दिखाती हूँ। इधर मैंने 200 ग्राम paneer लिया है और इसे अच्छे से मैंने मसल लिया है और इस अब मैं इसे मिक्सी में डाल लेती हूँ। और मिक्सी में डाल के मैं इसे पीस लेती हूँ। मैंने इसे पीस लिया है। पीसने से ये बहुत ही सॉफ्ट हो गया है और इसे एक प्लेट में मैंने निकाल लिया है। और इसे अच्छे से मिला लेती हूँ। आधा कटोरी मैंने यहाँ पिसा हुआ चीनी लिया है और इसे डालकर अच्छे से मिला लेती हूँ। मैंने इसे अच्छे से मिला लिया। इधर हमारा फ्राई पैन भी गर्म हो गया है। अब थोड़ा थोड़ा करके मैं इसमें डालते जाऊंगी। तीन से चार मिनट तक मैं इसी तरह इसे मिलाते रहूँगी ताकि paneer का जो कच्चापन है जो निकल जाए। Paneer हमारा हो गया है। गैस को मैंने बंद कर दिया है। अब इसे एक प्लेट में मैं निकाल लेती हूँ। वापस से मैं फिर से मिक्सी में डालकर इसे पीस लेती हूँ। इसे मैंने पीस लिया है और इसे एक प्लेट में मैंने निकाल लिया है। थोड़ा थोड़ा लेकर मैं इस तरह से paneer का मिठाई तैयार कर लूँगी। आप चाहे तो इसे कोई भी शेप आप इसे दे सकते हैं। और इसी तरह से मैं सारे मिठाई को तैयार कर लूँगी। तो paneer का swadisht mithai आपको कैसा लगा? इस रेसिपी को आप घर पर ज़रूर बनाएं। वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.